नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. सिंह राशि वालों, देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में मकर राशि में शनिदेव के साथ आ चुके हैं। 20 नवंबर तक रहेंगे और उन दोनों का ये साथ अद्भुत होगा, क्योंकि गुरु भी वक्री, शनि भी वक्री। अब यहाँ पर नीच भंग राजयोग बन रहा है, तो ऐसे में आप सिंह वालों के जीवन पर इस राजयोग का प्रभाव कितना पड़ने वाला है, क्या शुभ और क्या अशुभ घटनाएं होंगी, क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, तमाम बातें जारी है। वीडियो के अंत तक बने रहें और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। गुरु को ज्योतिष में ज्ञान का प्रतीक ग्रह माना जाता है और सभी ग्रहों में सबसे शुभ फल गुरु ही देता है। तो वैसे गुरु जो है शनिदेव के प्रति तटस्थ हैं। वैसे एक और बात है, गुरु मकर राशि में नीच के माने जाते हैं। ज्योतिष में सबसे ज़्यादा लाभकारी ग्रह भी हैं। भाग्य सम्मान की प्राप्ति भी गुरु करवाता है। और यह गोचर हालांकि बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ लोगों के लिए चुनौतियां भी लाया है। वैसे गुरु का गोचर शनिदेव की युति के साथ होगा और आपके छठे भाव में आ रहे हैं गुरु वक्री अवस्था में 20 नवंबर तक हैं। पंचम और अष्टम भाव के स्वामी हैं और छठे भाव में रहेंगे। इस गोचर में क्या होगा, जो लोग जॉब करते हैं खासकर सिंह वाले, मिला जुला हुआ फल है, क्योंकि अच्छे अवसर मिलने के चांस थोड़े कम हैं। जैसे चल रहा है बस वैसे ही चलेगा, लेकिन काम की अधिकता जरूर होगी, जिससे आप थोड़ा तनाव में आएंगे। अब छठा भाव होता है रोग, चोट, ऋण, कर्जे, शत्रु का भाव, तो कार्य क्षेत्र में थोड़ी परेशानी तो है। तो इसको दूर करने के लिए, जीवन में स्थिरता लाने के लिए आपको कोशिश करनी होगी। क्या करेंगे कि सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ये भी बताएंगे। आपके जो रिश्ते नाते हैं किसी न किसी वजह से अशांति लाएंगे आपकी लाइफ में। आपको खुद ही यहाँ पर परेशानी महसूस होगा, आपको लगेगा जैसे आप टेंशन में आ जाते हैं। किसी भी तरह के वाद विवाद की स्थिर स्थिति से भी दूर रहिएगा। और यदि आप शादीशुदा हैं तो रिश्तों के प्रति ईमानदारी से रहें और वैवाहिक जीवन जैसे चलता है वैसे ही चलने दें। साथ ही ऐसा कुछ भी ना करें कि जीवन साथी के साथ झगड़े लड़ाई जैसी चीज़ें हो जाए और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जैसी चीज़ें भी है इस समय, तो उनसे बचिए, क्योंकि इस दौरान कोई भी नया रिश्ता आपको नहीं जोड़ना है, क्योंकि ग्रह नक्षत्रों की चाल कहती है कि इस समय को गुजर जाने का इंतजार करें तो ही लाभ होगा। कौन जाने किसके भेष में शत्रु आ जाए। वैसे भी बड़े-बड़े ग्रह जो महारथी हैं, गुरु है, शनि है, बैठ गए हैं शत्रु भाव में, तो इसमें आपको थोड़ा संयम तो रखना होगा।
हालांकि धर्म कार्य में खर्च होंगे। आर्थिक पक्ष आप चाहते हैं कि बेहतर बना रहे तो पैसे कैसे बचे, इस जुगाड़ में रह गए हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो विशेष ध्यान रखना है, छोटी मोटी समस्याएं हैं स्वास्थ्य में, थोड़ी सी आपको यहाँ पर अपनी केयर करनी ही होगी। अब जो यहाँ पर देखिए 14 सितंबर को हालांकि गुरु आए हैं, लेकिन 20 नवंबर तक शनिदेव के स्वामित्व वाली मकर राशि में जो आके वो 20 नवंबर तक रहेंगे तो नीच भंग राजयोग बनाएंगे। लेकिन नीच भंग राजयोग का क्या प्रभाव है? हालांकि गुरु की वक्री चाल उत्साह तो बढ़ाता है, कार्यों में सफलता भी दिलवाता है, लेकिन शनिदेव कहते हैं कि जितना कर्म करोगे उतना ही पाओगे, और ऊपर से शत्रु के भाव में बैठकर क्या देंगे क्या पाएंगे। छठा स्थान मिला जुला हुआ फल मिलेगा। कार्यों में आपको सफलता तो मिलेगी, पर थोड़ी बहुत अड़चने भी हैं। परेशानियों को दूर करने के लिए, जीवन में स्थिरता लाने के लिए प्रयास आपको करना है। और रिश्तेदारों के साथ बेवजह वाद विवाद तो ना ही करें तो बढ़िया है। शब्दों का प्रयोग बहुत संभल के करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। धर्म कार्य करते रहें ताकि जीवन में शांति बनी रहे। और साथ ही एक और ख़ास बात यह है कि शनि और जब गुरु की युति होगी तो ज्योतिष कहता है कि यहाँ पर दो योग बनेंगे और ये संयोग पूरे 60 साल के बाद आया है। तो गुरु नीच राशि में प्रवेश करना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि जब नीच राशि में प्रवेश करते हैं तो व्यक्ति को ज्ञान और विवेक पर संदेह होता है। उसको लगता है जैसे सब कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा, पर आपको परेशान होने की कितनी आवश्यकता है। देखिए, इस बार गुरु के मकर में आने का महत्व ही अलग है, क्योंकि 60 साल के बाद ये योग बना है, उसके पहले 1960 में बना था। और देश विदेश दोनों ही जगह परिवर्तन होंगे आपकी लाइफ में, चाहे आप कहीं भी हैं। समाज में आप बदलाव करने की क्षमता रखेंगे। अब धर्म कर्माधिपति योग भी बनेगा, लेकिन इसका फल आपको मिलेगा कि नहीं? हालांकि एक सुंदर सा संयोग है गुरु शनि के एक साथ होने से, और गुरु शनि का नीच होने से अशुभ नहीं बल्कि ये शुभ परिणाम देने वाला राजयोग तो बन गया है। पर क्या करें, कर्जों के भाव में बैठे हैं तो आप जरूरत से ज़्यादा खर्च ना करें। शनि कहता है कि गुरु के साथ जब भी वो मिल जाए, आप मेहनत को खूब कीजिए, मेहनत प्रधान हो जाइए, स्वभाव में वाणी में विनम्रता ले आइए, क्योंकि ये आपका गहना होना चाहिए। और इसके साथ ही आप एक और चीज़ है, जितना ज़्यादा सरल रहेंगे उतना ही ज़्यादा सफल होंगे। तो व्यवहार को बढ़िया करना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। हालांकि धर्म कर्माधिपति योग बनने से घर परिवार में शुभ कार्य होते हैं, शुभ कार्यों पे खर्चे होते हैं। सरकारी कार्यों से जुड़े हैं तो आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पर सोच समझ कर आगे बढ़ने वाला वक्त है। अगर आप घूस घास खाते हैं, यानी कि लेन देन वाला चीज़ है, तो ज़रा संभल के रहिएगा। और दूसरी बात, सिंह वालों आपको थोड़ा संभल के ही रहना है, क्योंकि आपके लिए इस समय थोड़ा कष्टकारी है, क्योंकि धन की मुश्किलें बढ़ा रहा है। किसी भी तरह का वाद विवाद से बचना है। और अगर वाहन चला रहे हैं, चलाते हैं खुद से इस पीरियड में, तो ज़रा सावधानी से ही चलाइएगा, नहीं तो फिर परेशानी में पड़ सकते हैं। स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें, गुप्त शत्रु बनेंगे खुद ही और खुद ही नष्ट होंगे। बस लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। झगड़े, विवाद, कोर्ट कचहरी, इन चीज़ों को आपस में सुलझा लें, मुकदमेबाजी तक मत जाइए, नहीं तो लंबे फंस जाइएगा। इनकम तो बढ़ेगी। विदेशी कंपनी में अगर जॉब करते हैं, आप प्रयास कर रहे हैं विदेश जाने के लिए, तो आपके लिए वक्त सर्वोत्तम है, क्योंकि यहाँ पर शत्रु भाव में देवगुरु का आना अच्छा नहीं है, इसलिए स्वास्थ्य खराब है। लेकिन शनिदेव की कृपा से चीज़ें आपके पक्ष में आ रही हैं, तो उसका फायदा तो आपको उठाना होगा। और एक और बात देखिए, ये समय आपके लिए थोड़ा सा गड़बड़ है, लेकिन इसको बेहतर करने के लिए एक तो गुरुवार के दिन संभव हो तो मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज ना खाएं, यानी सात्विक आहार भोजन ग्रहण करें। ओम ह्रीं बृहस्पति नमः का जप कर सकते हैं, इससे भी आपको लाभ होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। लाइफ से मैच करें, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें और आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।